पूरे चार वर्षों से निरंतर टांस्वर हो रहे हैं क्योंकि यदि पूरे चार वर्षों तक आप टांस्वर खोलते हैं तो भी वो टांस्वर में ही विजी रह जाते हैं तो मुख्यमन्ती आदनी वसंदाराजे जेने हमेशा ट्रांस्वर खोल करके फिर बंद करने का काम किया फिर खुला फिर बंद किया तो यह त्रांस्वर विधान सबाके बाद के बाद खोल लेते हैं यह सबको मानूल था सरकार कोशिच ये कर रही है कि इस तबादलों को खोलने से शायद हमारे कारिकरता या जनता के अंदर जो है हमारी छवी बन जाए और हमें वोट मिल जाए तो ये तबादला निती भी इनकी फैल होगी इससे कोई डेमोज कंट्रोल नहीं होगा सिवाए बरश्टाचार के और कुछ नहीं होगा तो प्रदेश के तकरीबन हर विभाग के अंदर तबादले होने लेकिन सबसे ज्यादा तबादले चिकिस्सा विभाग और शिक्षा विभाग के अंदर होने है सवाल इस बीच यह कि जो दो महीने पहले बीजेपी की तरफ से कयास किये गए ते अपने कारेकरताओं को नेताओं को जो पत्र भेजा गया था कि अपने डिसायर हमें भेज दो तबादले हम कर देंगे क्या उसी की ये परिनितिय की तबातलों की रहा को खोला गया ताकि कारेकरताओं, करमचारियों और निताओं को एक साथ साधा जा सके शिल्दा भाई जी, सुनने में ये भी आए कि आज से जनसुनवाई भी शुरू हो चुकी है जनसुनवाई शुरू हो चुकई है, कुछ और शुरू हो चुका है देखिये, जनसुनवाई तो लगातार ही चल रही है जब से बारते जानतापाटी की सरकार बनिये मन्तरी, बेजेपी ओपिस में लगातार जनसुनवाई करते रहे हाँ बीच में अभी जो चुनाब हुए थे या मोदी जी का प्रोग्राम था इसमें थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ ये रेगूलर अब बापे शुरू हो गया है जन सुन वाई की तो बात है तो ये तो लगातार चल रही है और दूसरा क्वेशन क्या पुछ रहते हैं आप दूसरा सवाल में मेरा कुछ नहीं था मेरा सवाल सिर्फ इतना था कि क्या इस बार कोई रेट लिस्ट भी आ रही है कई नहीं चल रहा है यह किसी और चाहरा है जानकारी ना पूचिए भी पिश्चित रूप से अगर बात करें जैसे तबादल खुला एक तो दलाल सक्री हो गए रेटों की लिस्ट तीन से पांच लाग और अगर चिकिस्ता हम बात करें तो पंद्रा से वीस लाग तक की रेटो मंतरी ने यह एलान किया कि वो अप्रेल मद में ट्रांसर चालू करेंगे और उन्होंने एक बहुत बड़िया बात कही कि अगर कहीं सिकायत आती है दलालों के माध्दम से तो आउनोंने खुद का मोबाइल नंबर दिया है कि इस पर आप सिकायत करते हैं वो काफी अच्छा कदम है उनका जी उन्होंने इस पर रोक लगाने की कोशिच किया कि अगर कहीं सिकायत आती है उन्होंने कहा कि दलालों के पास आप नहीं जाएं खासकर माइला हैं उनकी पास ना उलजाएं माइला सिक्षक है और सीधे अगर ये सब कुछ होता तो तबादला नीती आ जाती निच्ची तुरूप से हम यह चाहते हैं कि इस्थाई तबादला नीती आए तबादला नीती से आएगी तो यह चीजे करने के आउसकता नहीं पड़ेगी और कोई भी आरोप नहीं लगा पाएगा तो सरकार को यह चाहिए कि इस्थाई और पादला नीती से तबादले के जाए और प्रसासनिक सुदार की दिश्टी से तबादले खुलते रहने चाहिए जिससे सरकार की और प्रसासनिक सुदार ती गती निरंतर बनी रहती है ठीक है अर्जन अशर्मा जी क्या वाकई में आपको लगता है कि राजिस्तान में एक तबादला निती होनी चाहिए कॉम्टरिस को एक लंबा नुभाव है उसने महसूस भी क्या होगा कि तबादलों के जरीए क्या कुछ प्रदेश में होता है या पुरे देश में होता है और विपिन जी सबसे बड़ी बात समझे आप जैसे अभी विपिन जी ने कहा है कि किसी दलाली में उलजने की जरुरत नहीं है आप सीधा मुझे फोन करिया असंभव सी प्रक्रिया है सबसे ज्यादा ट्रांसफर्स की निमांड शिक्षा विबाग में होगी और विपिन जी भ ज्यावार-ख़वर-ख़भावर जमधारी को निवह त्यार है कि वह इसे सब जो कवायत है यह पौरी तवर जन्त को या कि सकते हैं सिक्षकों को ब्रहमित करने की कवायत है है सचाहिए ये कि पहले आशीश की एक वर्चस चलता था आज विव के चिकितसा हुँ तो आशीश है शिकशा का बट्टा बटा बटा चिकितसा हुशिता हा है उपको पारदशुता के साथlier विभादों के आपके जब आपकी ये शुद्ध रूप से पार्टिसन पॉलिटिक से जो करमचारियों का भी राजनती करन करने पर उतार हुए और आप कह रहे हैं कि जनसुनवाई भारती जंदा पार्टी कारले में जनता का राजनती करन था वाँ जनसुनवाई सिर्फ उसकी होती तो जिलों से अपनी रेकमे सिलाएं थी या फिर कोई कंप्यूटर शिक्षक महील आए थी वो नतमस तक हुई दन्वत होकर के पहुंची वहाँ पर जितने लोगों को कहां वरियता मिलेगी जब इनके पास इतने लोगों की तादाद पहुंची हुए कोई डाक जोन से आना चाहता है तो फिर उसको तो पांच लाग रुपे देने पड़ें तो इस प्रदेश में हो उस प्रदेश में तबादले खुला है ना एक्दम से यह भूकम की तरह आगया है जानी सकते हैं तो उस एक कैटेगरी जो जिनको बहुत आवशकता है उनके ट्रांसफर किये जा रहे हैं और जहां पर रिक्ते स्थान हैं जहां पर बहुत समय से टीचर्स की कमी रही है वहाँ पर भी ट्रांसफर किये जा रहे है तो कोशिस यह की जा रही है कि जैसे शिक्चा की बात करूं तो मैं शेक्ची सत्र समाप्त होने के बाद में जैसे जो स्कूल की एक्जाम होंगे तो उस समय सबको सेट अप कर दिया जाएगा बीच में कोई डिस्टर्ब करने का कोई ऐसा इरादा नहीं कि शिक्चा ब्यवस्ता में ब्यवद्धान प्रदा ब्यवद्धान आये और जहां तक यह जिस तरह की रेट लिस्ट की बात करती है मार्केट में यह क्या पता कौन उड़ा रहा है आप किसको कह सकते हैं कौन उड़ाएगा चार सालों तक तबादले खोलें नहीं आप अचानकसे तबादलों की आदा है नहीं ऊटर से क्योंकि नाराज heter को दूर करना था ठीक है चाम सुंदर जी सर एक तो विपिंजी ने जिस तरह विशारा किया कि अब एक पूरे तरीके से रेट लिस्ट निकलेगी जिसके आधार पर ये सब कुछ होगा लेकिन मेरा सवाल आपसे इसके साथ साथ ये भी है कि क्या वाकई में अब बीजेपी को ये महसूस होने लगा है या केंद्र की तरफ से फटकार लग चुकी है कि जितने भी रूठे नेता है या पिर कार्य करता है उनको मनाने के तरीकों को आप अपनाना शुरू कर दी लेखें विजेंद्र जी क्योंकि चिक्षा विभाग मेडिकल विभाग में दोनों जगे इस्टिति अलगत दिकी आपके बिमारी फैली वी है ये डेंगु है आपका पूरा पूरा चिकिस्षावि बीभाग 9000 डॉक्टर्स की कमी है अब नर्सें हैं नहीं आपके पास सारी प्रतिबंदि जिलों में हमारे पत्नियां हैं या कुछ लोग काफी लोग जाते जाते कोशिश कर रहे थे सारे विदायक के खुल वाले प्रतिबंदि जिलों का खोला जाना क्योंकि वहां पहले ही सिख्षक के कमी है वहां पर शिख्षक लगाएंगे उसके बात करेंगे क्योंकि अभी जो तबादले खोल दिये गए तो शिख्षक का पेटेंट बदल गया है क्योंकि वहां पर अलग तरह की व्यवस्ता होगी खाली पद है तो कर सकते हो नहीं कर सकते हैं आज अप सर्प्रस लगा दोगी वह फिर बाद में सर्प्रस होंगे फिर वापिस से इस क्लिनिक होगे उसके बाद वापिस से होगा तो शिख्षा विभाग का तबादला काफी सिस्टम शुरूआ था क्योंकि उनको अटाया जा रहा था तो वह उन्हों कहा कि विधायर को किस प्रगार से कंट्रोल किया जाए वह डिजायर सिस्टम लागू हुआ अशोगलोत ने भी लागू रखा और वसंद्रा जीने में उसको कायम रखा अब आप दिखेंगा लेकिन मैं आपसे जाना चाहरा हूँ क्योंकि 2013 के सुरासंकल पत्र में या घोशना पत्र में यह जिक्र तो नहीं था कि कोई तबादला निती लाई जाएगी अगर मैं घलत नहीं तो 2003 के में शायद था 2003 में भी था और विदान सबाब में इस बात की चर्चा भी हुई थी और उन्होंने साफ कहा था कि सेकेंटरी सेट अप में हम तबादला नहीं थी तयार है बन करके लागू कर देंगे यह बात बाकाइदा का गई थी प्राइमरी सेक्शन के लिए उन्हों करता है अलग से क्या करता है एक नीती बनानी चाहिए कि आप आपका रिजल्ट खराब है आप तीन साल तक कही है या चार साल तक कही है अब बाकी मद्यबर्देश होगारा में सब जगे हैं कुछ नीतिया बनाई भी है उनको इच्छित इस्तान पर सही सिक्षकों को लगात है तीस हजार रोज कमाता है तो उसके लिए बीस लाग दस लाग देना कोई बहुत बड़ा माइन ही नहीं रखता क्योंकि सो पता है महीने बर में बसूल अब एक सिक्षक है सिक्षक को लाग रुपे अब तनका मिलती है कि तीन मैने की तनका कितनी है डाई से तीन चार में दिक्कत नहीं लेकिन देने किसको है? ऌunun सिक्षा मन्त разм बाद ली करने केंता होए मतंब में मंतरीर मंतरी होंगए कुछ तबबार मांतयी नहीं हो आप मेरे के लिए आपके करूंगा क्योंकि विभागों में आपसी होता है कि मैंने इतने करो बाकादा मंत्री घर जाके बहड़ जाते हैं कि मेरे तरह तुम इतने करो मैं तुम्हारे कर दूँगा आज से भाजब्पा कारले में फिर से सुनवाई क्या सुनवाई नी तबादले का अरजी लेना शुरू कर दिया गया पढ़नामी जी भी कह रहे थे हम पारदसी हैं पारदसी किस बात के इस पत यह पारदस्ता नहीं ह कह रहे थे कि सरकार नाम की चीज महसूस नहीं हो रही जो करता ही कि हमारे शन्व नहीं हो रही है वह नाराजगी इस बातलों के जरी जो कुछ जेब में आता है वां नहीं रहा장 यह करना चाते आए क्ष्ट जबास है और कि प्रौद के घृn सारी चीज़ जूड़ी में इन अलग बात है दूसरी बात ये भी है कि आप तबादलों के अंदर भाई बती जाबाद निक्षित हो चलता है कुछ लोग करेंगे लेकिंगे आप और बड़ी बात देखेगा कि आप देखेगा कि जहां बीजेपी काराले में कौन लोग जाएंगे बीजेपी का जिलाद देख बीजेपी का परदेशित मंत्री कहेगा या वो कोई कहेगा आप आम जंद देखेगे तबादला नीती के लिए एक ही नीति है रिश्वत और रिष्तेदार अब आम अक्ति कहां जाएगा तबादला कराने उनको तो कोई सुनने वाला नहीं आम एक्ति मंत्री को देखी भी लेकिन शाम जी जो बता रहे हैं उसके मुताबिक जो तबादला नीती वर्तमान में राजिस्तान में काम कर रही है वो सिर्फ एक ही नीती है या तो रिश्वत या फिर रिष्तेदार लेकिन क्या वाकई में चुनावी साल के अंदर इसको लागू करने के पीछे दोनों ची अब वो चालू की है उसका कारण है कि अभी चुनाव का साल है अब चुनाव के साल में कारेकरताओं को खुश करना करमचारे को दबाव में लाना अत्वा कोई ऐसी चीज़े जिससे क्या है कि तार्गेट पूरे करने का काम है नाव नर्दी को देखते वे इन्होंने इस प्रकार लालत दिया है कि इस प्रकार से इनकाराद कास पर अपने विजायकों के दिजायर से इनकार कर दिया जाए